भाई आज हम जिस मुद्दे की या यूँ कहें कि जिस अपराध की बात करने वाले हैं वो इतना कॉमनली और इतना फ्रीक्वेंटली हमारे आसपास हो रहा है कि अब तो हम उसे नोटिस तक नहीं करते हैं। हम आज की वीडियो में बात करेंगे बिजली चोरी यानी कि electricity Theft के मुद्दे की। आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि क्या मतलब होता है बिजली चोरी का, क्या है इससे जुड़े हुए सजा के प्रावधान और कौन सा कानून इससे डील करता है। So welcome to StudyIQ, my name is Chand Kuba and अगर आप मुझसे जुड़ना चाहें तो इनमें से किसी भी साधन से मुझसे जुड़ सकते हैं। सबसे पहली बात तो ये कि जब हम एक पर्टिकुलर व्यक्ति के या एक पर्टिकुलर परिवार या एक पर्टिकुलर घर के लेवल पर देखते हैं तो हो सकता है बिजली चोरी का मुद्दा हमें ज़्यादा बड़ा ना दिखाई दे, लेकिन इसी को जब हम एक शहर के लेवल पर देखते हैं या एक स्टेट के स्तर पर देखते हैं या फिर पूरे देश के स्तर पर देखते हैं तो एक बहुत बड़ा मुद्दा बन जाता है। जैसे कि एक रिपोर्ट में यह दावा किया गया कि असम में हर महीने लगभग 300 करोड़ रुपए की बिजली जो है वो चोरी हो जाती है। अगर पूरे देश की बात करें तो साथ ही में एक रिपोर्ट में यह भी दावा किया गया कि भारत में हर साल 10 से 15 बिलियन रुपीस की बिजली जो है वो चोरी हो जाती है। ऐसे में हमें यह भी समझ लेना चाहिए कि कोई एक पर्टिकुलर क्लास या विशेष वर्ग के लोग ही बिजली चोरी करेंगे ऐसा नहीं है। हमें देखने को मिलता है चाहे वो गरीब हो या फिर अमीर, हर तबके के लोग यहाँ पर बिजली चोरी की घटनाओं में इंडल्ज्ड पाए जाते हैं। जैसे कि एक रिपोर्ट आई थी दो स-, दो हज़ार दो, आज से बहुत पुरानी रिपोर्ट है, लेकिन वहाँ पर हमें देखने को मिला था कि दिल्ली में जहाँ पर जो पुअरर इलाके हैं वहाँ पर बिजली चोरी की घटनाएँ देखने को मिलती हैं, वहीं पर कलकत्ता के जो पॉश एरियाज हैं वहाँ पर हमें बिजली चोरी की घटनाएँ ज़्यादा देखने को मिलती हैं। सो, अब जो मेन मुद्दा हमें यहाँ पर समझना है सबसे पहले तो वो ये कि भाई जो बिजली चोरी की जो घटनाएँ हैं इससे जुड़ा हुआ क्या कानून है वो हम यहाँ पर देख लेते हैं। सबसे पहले तो ये जान लेना चाहिए लेडीज एंड जेंटलमैन कि electricity क्या है। ये एक कंकरेंट सब्जेक्ट है। कंकरेंट सब्जेक्ट होने का मतलब ये कि ये एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसके ऊपर केंद्र सरकार और स्टेट सरकारें अपने अपने कानून बना सकती हैं, यानी कि central government and state government दोनों इसके ऊपर कानून बना सकती हैं। ऐसे में यहाँ पर जो सबसे मुख्य कानून काम आता है वो है यहाँ पर Electricity Act 2003 का। अब ये Electricity Act 2003 पार्लियामेंट के द्वारा बनाया गया एक कानून है जो कि कॉम्प्रिहेंसिवली डील करता है बिजली चोरी के मुद्दे से। इनफैक्ट बिजली से जुड़े हुए सारे जो भी मुद्दे हैं उनसे डील करता है और सारी स्टेट्स जो है, लगभग सारी की सारी स्टेट्स जो है इसको फॉलो करती हैं। अब मतलब जान लेते हैं बिजली चोरी का, यानी कि electricity Theft का मतलब क्या है। इसमें कई सारी चीजें आ जाती हैं और उसको इसी एक्ट में डिफाइन किया गया है। देखिए भाई, सबसे पहले तो यहां पर हमें देखने को मिलता है क्या कहता है जी, a person shall be guilty of an offence of, uh, theft of electricity if he dishonestly, यानी कि यहां पर अगर वो डिसऑनेस्टली यानी कि गलत इंटेंशन से यहां पर अगर वो बिजली चोरी करता हुआ पाया जाता है, क्या क्या करता पाया जाता है, टैप्स, मेक्स और मेक्स एनी कनेक्शन विद ओवरहेड और अंडर वाटर लाइंस और केबल्स। यानी हमें देखने को मिलता है कि वो जो आम भाषा में बोलते हैं कि इसने बिजली चोरी के लिए कुंडी लगा ली। अब कुंडी का मतलब क्या होता है कि आप जो है अपने घर से, यहाँ पर ये आपका घर है और घर की छत से यहाँ पर जो है जो पोल है उसके साथ जुड़ी हुई तारों से आप जो है अपना कनेक्शन इस्टेब्लिश कर लेते हो। तो पहला तो ये कि अगर कोई व्यक्ति ऐसा करता हुआ पाया जाता है तो वो बिजली चोरी की डेफिनेशन में आ जाएगा। दूसरा यहाँ पे क्या कह रहा है जी, कई लोग हमें देखने को मिलता है कि जो मीटर होता है, जो आपके घरों में, आम घरों में मीटर लगता है, बिजली मीटर लगते हैं, उसको यहाँ पर टेम्पर करते हैं या उसको छेड़ते हैं, उसको रिवर्स करने की कोशिश करते हैं। सो यहाँ पर ये भी जो है बिजली चोरी की घटना का एक हिस्सा है, क्योंकि अब मीटर क्या है ना, रिवर्स कर देते हैं। जितनी रीडिंग आ गई, जिस दिन बिल को वो मीटर रीडिंग लेने आएंगे उससे दो दिन पहले आप क्या करते हैं, रिवर्स कर देते हैं। सो ये भी क्या हो गया, बिजली की चोरी ही मानी जाएगी। दूसरी बात ये, जब हम बात करते हैं कि अगर कई लोग क्या करते हैं, अच्छा कई लोग बहुत ही स्मार्ट होते हैं, क्या करेंगे, सारा महीना यहाँ पर बिजली का मीटर चलेगा, जिस दिन रीडिंग लेने आएंगे उससे एक दिन पहले मीटर ही तोड़ देते हैं। अब मीटर तोड़ देंगे तो क्या होगा, तो जो जो रीडिंग लेने आएगा, क्योंकि उसे एक्चुअल रीडिंग तो पता नहीं चलेगी, तो वो पुरानी एवरेजेस ढूंढेगा, पुरानी एवरेज के हिसाब से थोड़ा सा बिल बनेगा, वो आपको इम्पोज कर देगा। सो ये भी एक जो है जो काम है वो बिजली चोरी के नाम आ जाएगा। फिर क्या आता है जी, कहता है जी uses electricity for the purpose other than for which the uses of electricity was authorised. कई लोग और भी बहुत ज़्यादा तेज हमें देखने को मिलते हैं, क्या करेंगे भाई, रेजिडेंशियल पर्पस कह के यहाँ पर बिजली का कनेक्शन ले लेंगे कि जी हमारे को तो घर में बिजली चाहिए, हमें बिजली का कनेक्शन दो। अब घर की जो बिजली है, क्योंकि वो रेजिडेंशियल पर्पस के लिए है तो बिल कम आना है, रेट कम है, लेकिन करेंगे क्या, वहां पर उस कनेक्शन पे चलाएंगे कमर्शियल यूनिट्स, यानी कि बिजनेस रन करेंगे। तो यहाँ पर ये भी धोखाधड़ी का मामला हो गया, बिजली की चोरी का ही मामला हो गया। अच्छा, कई लोग और भी बहुत ज़्यादा तेज हमें देखने को मिलते हैं, वो क्या करते हैं, जो बिजली की रीडिंग यानी कि मीटर की रीडिंग लेने वाले अथॉरिटी आती है, ऑफिसर आता है या कोई भी कर्मचारी आता है, उसको थोड़ा सा पैसा ब्राइब में दे देंगे, रिश्वत में दे देंगे एंड कहेंगे कि भाई हमारी जो रीडिंग है उसको कम लिखो। सो बेसिकली ये सारे जो मुद्दे हैं ये बिजली चोरी की डेफिनेशन में फॉल कर जाते हैं। ऐसे में क्या जो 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 ऑफिसर हैं, जो बिजली डिपार्टमेंट के या बिजली विभाग के जो ऑफिसर्स हैं, उनकी क्या पावर्स हैं वो भी हम यहाँ पर जान लेते हैं। देखिए भाई, अगर किसी बिजली विभाग के अफसर को यहाँ पर शक होता है या बिजली निगम के ऑफिसर को यहाँ पर शक होता है कि आपके घर में या आपके प्रीमाइसिस में बिजली चोरी की जा रही है या आप बिजली चोरी कर रहे हो, आपके जो घर का मीटर है उसमें कहीं छेड़खानी की गई है, तो उसके पास यहाँ पर पूरा अधिकार है कि वो यहाँ पर आपके घर में या जहाँ पर भी वो मीटर जिसका उसको शक है कि जिसको टेम्पर किया गया है वहाँ पर घुस सकता है, एंटर कर सकता है एंड यहाँ पर सर्च एंड सीजर कर सकता है। आप यहाँ पर देखेंगे तो मैंने यहाँ पर लिखा भी है, क्या कहा मैंने कि भाई a person, a person of Nigam, authorized uh, person of Nigam enter, inspect or break open or search any place or premises and check the meter through which the energy is supplied. अगर उसको लगता है कि भाई मीटर में गड़बड़ है तो वो यहाँ पर ये कर सकता है। Any occupant of the place, अच्छा जहां पर मान लीजिए वो मेरे घर में आ गया मीटर चेक करने के लिए, तो क्या करेगा, मुझे भी वहाँ पे होना पड़ेगा या मेरे बिहाफ पे मैं किसी और को भेज सकता हूँ। मेरे सामने मीटर चेक किया जाएगा, मेरे सामने ही वहाँ पर पूरा एक मेमोरेंडम बनाया जाएगा जिसमें लिखा जाएगा कि भाई हमने यहाँ पर ये मीटर चेक किया, इसमें ये गड़बड़ पाई गई है और जो मकान मालिक है या जिसका मकान का जो ऑथराइज्ड पर्सन है, मकान मालिक का जो ऑथराइज्ड पर्सन है, उसके सामने हमने मीटर चेक किया है एंड ये गड़बड़ पाई गई है, मेरे भी साइन उस पर लिए जाएंगे। सो बेसिकली पूरी पावर दी गई है इलेक्ट्रिसिटी एक्ट में उस व्यक्ति को यहाँ पर बिजली चोरी करने की जो घटनाएं हैं उसको पकड़ने के लिए। अच्छा, अब बात करते हैं सज़ा की। तो देखिए भाई, सज़ा का जो प्रावधान है वो यहाँ पर कुछ इस तरह से है। सबसे पहले तो यहाँ पे बताया गया है कि अगर बिजली चोरी जो है वो लेस देन टेन वॉट हुई है, अगर बिजली चोरी लेस देन टेन वॉट हुई है तो पहली बार अगर ऐसा कोई व्यक्ति करता पाया गया है तो कैलकुलेट करेंगे कि भाई कितनी बिजली चोरी हुई है, उसका कितना अमाउंट बनना चाहिए था, उसका मिनिमम थ्री टाइम्स जो है वो आपसे वसूला जाएगा। लेट्स से यहाँ पर ऐसा माना गया कि बिजली चोरी जो है वो हंड्रेड रुपीज़ की हुई है तो उसका मिनिमम थ्री टाइम्स यानी कि थ्री हंड्रेड रुपीज़ तो आपसे लिया ही जाएगा। अगर आप दूसरी बार भी ऐसी घटना में लिप्त पाए जाते हैं तो मिनिमम जो है वो सिक्स टाइम्स आपसे लिया जाएगा। मान लीजिए दूसरी बार भी आपका जो अमाउंट बनता है कि आपने सौ रुपए की बिजली चोरी की तो मिनिमम छह सौ रुपये आपसे लिया जाएगा जब बिजली होती है लेस देन टेन वॉट्स की चोरी। जब बिजली जो है वो दस वॉट से ज़्यादा की चोरी हो रही है तो उस केस में क्या होगा वो देख लेते हैं। कहता है जी not less than thrice the financial gains. मान लीजिए आपने यहाँ पर जो है लेट्स से हजार रुपए की बिजली चोरी कर ली तो यहाँ पर मिनिमम जो है तीन हजार रुपए आपसे लिए जाएंगे। एंड यहाँ पर अगर आप दूसरी बार यहाँ पर सेम अपराध में लिप्त पाए जाते हो तो यहाँ पर जो है अब सिर्फ फाइन से काम नहीं चलेगा, फाइन के साथ साथ यहाँ पर आप देखिए सजा का भी प्रावधान आ गया। क्या कहता है जी, not less than six months which can exceed to five years. यहाँ पे जो सजा मिल सकती है वो छह महीने मिनिमम एंड पांच साल मैक्सिमम, एंड साथ में ही फाइन क्या है six times the financial gains. मान लीजिए आपने हजार रुपए की बिजली चोरी की तो हजार रुपए का इंटू सिक्स मिनिमम क्या हो गया, सिक्स थाउजेंड जो है मिनिमम यहाँ पर फाइन आपसे इंपोज किया जाएगा। सो ये है फाइन। अच्छा, अब हम बात करेंगे आगे इसी से जुड़े हुए कुछ कानून की और प्रावधानों की। कहता है जी the theft of electric lines and materials. अब कई लोग हमें देखने को मिलता है भाई ट्रांसफार्मर ही चोरी कर गया या फिर बिजली की तारें जो हैं वो चोरी कर ली। ऐसे में क्या ट्रांसफार्मर हो, बिजली की तार हो, जो पोल्स हैं या कोई और बिजली विभाग की यहाँ पर कोई भी ऐसी कोई ट्रांसमिशन की इक्विपमेंट हो, अगर कोई व्यक्ति उसको चोरी करता है तो उसके लिए भी यहाँ पर जो है सज़ा का प्रावधान है। ऐसे केस में उस व्यक्ति को यहाँ पर जो सज़ा मिलेगी, देखिए punishable with the imprisonment for a term which may extend to three years, यानी कि तीन साल तक की सज़ा यहाँ पर उसको मिल सकती है, या फिर उस पर फाइन लगाया जा सकता है, या फिर दोनों उसको अवार्ड किए जा सकते हैं।
अच्छा, अब कई बार हमें देखने को मिलता है ना, हम सड़क पे घूम रहे हैं, मजाक मजाक में ही आपने पत्थर उठाया और वो जो बिजली का खंबा जिसके ऊपर लाइट लगी हुई है, यानी कि वो जो लैंप है जो सड़क के किनारे लाइट रोशनी देता हुआ लैंप है, उठाकर पत्थर उसी को तोड़ देते हैं। अब ऐसे में उनके लिए क्या? सो ऐसे जो व्यक्ति होते हैं जो कि इन लैंप्स को तोड़ते हैं, उनके लिए आप देखेंगे यहाँ पर दो हज़ार रुपये का फाइन का प्रावधान यहाँ पर दिया गया है। सो ऐसे व्यक्तियों को अगर आप देखते हैं उनको भी आप रिपोर्ट कर सकते हैं, उनकी फ़ोटो ले लो, काम काफ़ी है, एंड उसको रिपोर्ट करो, दो हज़ार रुपये का फाइन उनको यहाँ पर भरने के लिए मजबूर किया जा सकता है। सो बेसिकली ये था हमारा आज का एक इंपॉर्टेंट इशू जो कि बिजली चोरी की घटनाएं हमें अपने आसपास देखने को मिलती रहती हैं। I hope कि आपको ये जो वीडियो है बिजली चोरी से जुड़ी हुई आपको अच्छी लगेगी। अगली वीडियो में फिर एक बार मिलेंगे। हाँ, अगर आपको study iq का कोर्स परचेज कर रहे हैं तो चांद 33 कोर्स का कोड है, अगर आप लगाएंगे उसमें आपको 33% का डिस्काउंट भी मिलेगा। सो, अगली वीडियो में फिर एक बार मुलाकात होगी। Till then thank you and have a great day ahead.